Welcome to Study Go with ZEENAT. For more videos, subscribe the channel and for latest update, follow us on Telegram and Instagram. अगर आपको इस सब्जेक्ट की सारी वीडियोस चाहिए तो वो सारी वीडियो एक ही प्लेलिस्ट में मिलेंगी। उस प्लेलिस्ट के लिंक डिस्क्रिप्शन में एक बार आप जरूर चेक कर लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
डिक्री और ऑर्डर की एग्जीक्यूशन की सीरीज का आज का वीडियो चौथा लेक्चर है और आज इस वीडियो में हम सिर्फ और सिर्फ Section 49 ही डिस्कस करेंगे। अब तक इस सीरीज में हम काफ़ी सारे लेक्चर्स आपको प्रोवाइड कर चुके हैं। अगर आपको सारे लेक्चर्स चाहिए तो उन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में हमने डाल दिया है, आप चेक कर सकते हैं। तो ये जो सीरीज हमने शुरू की थी डिक्री और ऑर्डर के एग्जीक्यूशन की सीरीज, इस सीरीज का जो सबसे पहला लेक्चर था वहां पे मैंने आपको बताया था कि कौन-कौन व्यक्ति डिक्री को एग्जीक्यूट कराने के लिए, अप्लाई करने के लिए, एप्लीकेशन डालने के लिए क्या होते हैं, ऑथोराइज होते हैं, कौन-कौन व्यक्ति डिक्री को एग्जीक्यूट कराने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो उन सभी व्यक्तियों में से एक व्यक्ति होता है आपका Transferee of Decree, डिक्री का अंतर्वर्ती। ये भी आपका क्या कर सकता है, ऑर्डर नंबर 21 के रूल नंबर 16 के तहत डिक्री को एग्जीक्यूट कराने के लिए अप्लाई कर सकता है। ये आप याद रखना, ऑर्डर नंबर 21 रूल नंबर 16, इसके तहत जो आपका डिक्री का अंतर्वर्ती होता है वो डिक्री को एग्जीक्यूट कराने के लिए अप्लाई कर सकता है, एप्लीकेशन फाइल कर सकता है। क्योंकि आपका ऑर्डर नंबर 21 और रूल नंबर 10 CPC का ये कहता है कि जब तक कि वो व्यक्ति जो कि डिक्री को एग्जीक्यूट कराने के लिए अप्लाई करने के लिए ऑथोराइज है क्या नहीं कर देता है, एप्लीकेशन नहीं फाइल कर देता है, तब तक कोर्ट का खुद का कोई ऑब्लिगेशन नहीं होता है कि वो सुओ मोटो डिक्री को एग्जीक्यूट कराए। जब तक कि जिस व्यक्ति के फेवर में डिक्री पास हुई है, जो व्यक्ति डिक्री को एग्जीक्यूट कराने के लिए अप्लाई करने के लिए ऑथोराइज है, वो क्या नहीं कर देता है, एप्लीकेशन नहीं कर देता है, तब तक जो कोर्ट है उसका कोई ऑब्लिगेशन नहीं है कि वो खुद डिक्री को एग्जीक्यूट कराए। तो इसलिए जो भी डिक्री को एग्जीक्यूट कराना चाहता है और अगर वो एग्जीक्यूट कराने के लिए अप्लाई करने के लिए ऑथोराइज है तो वो क्या करता है, अप्लाई करता है। तो यहाँ पर आपका जो ट्रांसफेरी होता है डिक्री का, वो भी क्या कर सकता है, ऑर्डर नंबर 21 के रूल नंबर 16 के तहत डिक्री को एग्जीक्यूट कराने के लिए अप्लाई कर सकता है। तो अब यहाँ पर Section 49 जो है CPC का, आज के वीडियो का टॉपिक है। तो Section 49 जो है ना आपका CPC का, इस सेक्शन को हम कहते हैं कि ये डील करता है जजमेंट डेटर की Equity से, और ये आपका प्री में पूछा जाता है कि जजमेंट डेटर की Equity से रिलेटेड CPC में कौन सा सेक्शन है, तो ये है आपका Section 49। और इस तरीके से भी आपका क्वेश्चन पूछा जाता है कि डिक्री का जो ट्रांसफेरी होता है उससे संबंधित प्रोविजन कहाँ दिया गया है CPC में, तो Section 49 में। और ऐसा भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है प्री में कि ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट का जो सेक्शन 132 है वो CPC के कौन से सेक्शन से रिलेटेड है, तो ये आपका Section 49 of CPC से रिलेटेड सेक्शन है। तो अब यहाँ पर जो Section 49 में बात कही गई है, ये क्या कही गई है, इसको हम एक एग्जाम्पल के जरिए समझेंगे। हुआ क्या, जो ए है उसके फेवर में बी के अगेंस्ट 5000 रुपए की डिक्री आ रखी है और इस डिक्री से पहले बी के फेवर में डिक्री आ रखी है ए के अगेंस्ट, वो भी तीन हजार रुपए की। तो अब ये वाली जो अमाउंट है, इस अमाउंट को इस वाली अमाउंट के साथ एडजस्ट कराने के लिए जो बी है वो क्या कर सकता है, सेट ऑफ की मांग कर सकता है। तो इस चीज से बचने के लिए अगर जो ए है वो क्या करता है, अपनी डिक्री ही किसी और व्यक्ति को ट्रांसफर कर देता है, जिससे जो बी है वो पूरे के पूरे पांच हजार रुपए क्या करे, डिक्री के ट्रांसफरी को दे। तो भाई ये चालबाजी जो है ए की नहीं चलेगी। क्यों? क्योंकि इसी चीज को प्रिवेंट करने के लिए CPC में दिया गया है Section 49, जिसके तहत जजमेंट डेटर की Equity को क्या किया जाता है, सेव किया जाता है। यानी कि हर एक ट्रांसफेरी जो होगा डिक्री का, डिक्री को उन इक्विटीज के सब्जेक्ट में रहते हुए होल्ड करेगा जिनको judgment debtor original decree holder के अगेंस्ट इन्फोर्स करा सकता था। तो चाहे ए ने डिक्री ट्रांसफर कर दी है किसको, सी को, लेकिन फिर भी क्या होगा, जो बी है वो क्या कर सकता है, सेट ऑफ की मांग कर सकता है, सेट ऑफ की डिमांड कर सकता है, और जो सी है वो दो हजार रुपये से ज्यादा अमाउंट के लिए डिक्री को एग्जीक्यूट नहीं करा सकता है, क्योंकि जो बी है उसने पहले ही ए के अगेंस्ट तीन हजार रुपये की डिक्री होल्ड की हुई थी और इस अमाउंट को क्या किया जाएगा, सेट ऑफ किया जाएगा। तो जो पांच हजार रुपये की डिक्री ए के फेवर में आई हुई थी बी के अगेंस्ट, जो कि उसने क्या कर दिया है, सी को ट्रांसफर कर दी है, तो जो ट्रांसफेरी है डिक्री का, यानी कि जो सी पर्सन है वो सिर्फ उस डिक्री का दो हजार रुपए तक का अमाउंट ही क्या करा सकता है, बी के अगेंस्ट एग्जीक्यूट करा सकता है। तो इतनी सी बात आपका Section 49 CPC का कहता है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। कहने का मतलब यही है कि जो आपका डिक्री होल्डर है वो अपनी लायबिलिटी से नहीं बच सकता है अपनी डिक्री को किसी और को ट्रांसफर करके, क्योंकि अब जो ट्रांसफेरी होगा ना डिक्री का, वो वही Equity होल्ड करेगा डिक्री के तहत जिन इक्विटीज को judgment debtor original decree holder के अगेंस्ट क्या करा सकता था, एनफोर्स करा सकता था। तो इतनी बात आपका Section 49 CPC का कहता है। और इसी से संबंधित, इसी से रिलेटेड लिंक करके आप याद कर सकते हैं ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट का सेक्शन 132, जो कि एक्शनेबल क्लेम के संबंध में जो ट्रांसफेरी होता है उसकी लायबिलिटी बताता है। तो ये था आपका Section 49 CPC का। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे लीगल रिप्रेजेंटेटिव के रिगार्डिंग जो सेक्शन दिया गया है, सेक्शन 50 and सेक्शन 52 and सेक्शन 53, ये सारे सेक्शन हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद जो वीडियो आएगा वो होगा सेक्शन 51 के ऊपर, जिसमें पूरा का पूरा आपको पढ़ाया जाएगा mode of execution of decree, जो मोड होते हैं एग्जीक्यूशन के वो क्या होते हैं, ये पूरा डिटेल में आपको बताया जाएगा, जिससे आपका एक मेन का क्वेश्चन पूरा तैयार हो जाएगा।
अगर आपको जो भी हमने सब्जेक्ट पढ़ा दिए हैं यूट्यूब पर, उन सभी सब्जेक्ट का पीडीएफ नोट्स चाहिए अलग-अलग, तो वो आप खरीद सकते हैं। खरीदने से पहले आपने क्या करना होगा, ये हमारा चैनल है यूट्यूब पर, इसको विजिट करना होगा। जैसे ही आप इस चैनल को विजिट करेंगे, इसके बाद आप स्लाइड करके इधर जाना अबाउट वाले सेक्शन में। जब आप अबाउट वाले सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पर आपको जानकारी मिलेगी कि अभी फिलहाल कौन-कौन से सब्जेक्ट जो हमने पढ़ाए हैं उनके पीडीएफ नोट्स अवेलेबल हैं। तो अभी आपके IPC एंड एविडेंस के पीडीएफ नोट्स अवेलेबल हैं जिनको आप खरीद सकते हैं।
और खरीदने के लिए आपको मेल करना होगा हमारे ईमेल एड्रेस पर, जो कि हमने यहाँ पर मेंशन कर दिया है। अभी हम CPC के नोट्स तैयार कर रहे हैं, जैसे ही वो तैयार हो जाएंगे तो यहाँ पर हम CPC को भी ऐड कर देंगे। फिर उसके बाद हम CrPC के नोट्स अगर तैयार करते हैं और वो तैयार हो जाएंगे पूरे तो उनको भी हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। तो इसलिए जब भी आपको किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के जो हमने पढ़ाए हैं यूट्यूब पर नोट्स चाहिए होंगे तो पहले आप अबाउट सेक्शन में चेक कर लेना कि भाई वो सब्जेक्ट के नोट्स अवेलेबल हैं या नहीं। अगर अवेलेबल हैं तो उस सब्जेक्ट के साथ आप हमारे ईमेल एड्रेस पर मेल कर देना कि मैम हमें ये पर्टिकुलर सब्जेक्ट के नोट्स खरीदने हैं। फिर उसके बाद हम आपको जो भी सब्जेक्ट में हमने कंटेंट शामिल किया है उसकी कंटेंट लिस्ट भेजेंगे और साथ ही ये भी बताएंगे कि पेमेंट कैसे करना है। तो इस तरीके से आप हमारे ईमेल एड्रेस पर मेल करके जो भी सब्जेक्ट हमने पढ़ाए हैं उनके पीडीएफ नोट्स खरीद सकते हैं। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही रखते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर भी कर देना।